कि लॉरेंस बिश्णोय ने कराई बाबा सिद्धिकी की हत्या इस पर बाशीत करने के लिए मेरे साथ मेरे सयोगी अविनाश राय स्टूडियो में मौझूद है सर पहला सवाल जो सभी के मन में है कि क्या कोई लिंक है इस हत्या का लॉरेंस बिश्णोय से अभी तक किसी ने कुछ ख्लियर कट नहीं कहा है ना किसी ने कोई इशारा किया है लेकिन एक जो चीज है वो इशारा कर रही है कि सलमान खान और बाबा सिद्धिकी के करीबी रिष्टे पूरी दुनिया जानती है इसमें जो सबसे बड़े की की factor है सलमान खान और जिनकी दुš्मनी लॉरेंस विस्नोई से पूरी जग जाहिर है इस वजह से यह पूरी लिंक निगालने के कोशिश हो रही है, क्योंकि लॉरेंस विस्नोई जिस तरीके से सलमान खान पर लगाटा टारगेट करता रहा है जोदपूर कोर्ट में पेशी का दौरान आज से 5-6 साल पहले जब यह पूरा केस हुआ था उस समय लॉरेंस विस्टोई ने कहा कि हम मार देंगे सलीम खान जब पार्क में घूमने जाते हैं तो एक बार नहीं दो दो बार तीन तीन बार चिट्टियां वहाँ पे जारी कर जाता है लेकिन सल्मान खान के चुकि सेक्योर्टी इतनी जादा है कि वहाँ पे कोई परिंदा वेपर नहीं मार सकता है इसलिए सल्मान खान पर आज तक कोई अटैक नहीं हो पाया है, सल्मान खान अभी तक शुरक्षित है, पोलिस ने भी सेक्योर्टी बढ़ा दिया, सारी चीज़े हो गई है, लेकिन अब बाबा सिद्धिकी चुकि एमेले थे, ये खुद अपने आप में एक हाई प्रोफाइल आजमी थे, लेकिन आज पता नहीं क्या हुआ है, अभी तक इसकी बात हम लोगों को भी डिटेल नहीं पता चल पाई है, कि अपने बेटे के स्टूडियो जब गए थे, तो वहाँ पर कितनी इनके पास security थी, नहीं थी, नहीं थी, तो क्यों नहीं थी, थी तो कितनी थी, वो security वाले क्या कर रहे थे, अभी तक कुछ नहीं समझ में आ रहा है, लेकिन ये जरूर है, कि बाबा सिद्धिकी की, ऐसी कोई पर्फनल दुश्मनी किसी से रही नहीं है, सबसे उनकी दोस्ती ही रही है, बाबा सिद्धिकी जाने ही इसी बात करें जाते हैं, कि वो इसतार पार्टियां कराते हैं, जो मुस्लिम नहीं है, वो भी उनकी पार्टियों में शामिल होते हैं, तो इकलौता लिंक वही नहीं रहाओं कि Lawrence Vishnoyi और जैसे हो सकता है कि पूरी दुनिया जानती हो आप भी जानती होंगी कि Lawrence Vishnoyi की Salman Khan से कोई व्यक्तिगव दुष्मन नहीं है ऐसा नहीं है कि सल्मान खान ने लॉरेंस विश्णोई के भैस खोल ली है या लॉरेंस विश्णोई का किसी बिजनेस में फटाडा दिया है टांगडा दिया है इसकी वज़े से लॉरेंस विश्णोई के दुस्मन है सलमान खान सिर्फ और सिर्फ इसले लॉरेंस विश्णोई के दुस्मन है कि वो लॉरेंस विश्णोई के दुस्मन नहीं है बलकि वो पूरे विश्णोई समाज के दुस्मन है क्योंकि उन्हें ने जिस ब्लैक बग का शिकार कथित तौर पे किया था उसकी पूजा पूरा वि उसके पास गोल्डी बuity बड़ाड़ जैसा आदमी है। वही है जो Soulमान खान को मार सकता है क्योंकि सलमान खान ने घृतिया की थी। वो बरी हो गए हैं, वो बाहर घूम रहे हैं, और उसका बदला कोई ले सकता है, तो वो सिर्फ और सिर्फ लॉरेंश विष्णोई है, और हो सकता है कि अभी जो हुआ है, उसमें बाबा सिद्धी की उसका एक जरिया भागा हो, जी, एक और सवाल मेरा आपसे शुरुआत में आपने कहा कि दो घंटे हो चुके हैं, अब तक किसी ने जिम्मदारी नहीं ली है, इस केस की, लेकिन इससे पहले भी जो वार्दा लॉरेंस विष्णोई की गैंग द्वारा की गई है, कुछ ही मिंटों में हमें पदा चल जाता है, वो अपनी जिम्मदारिया ले ले लेते किया, उसके बाद बहुत सारी चीजे हुई, लॉरेंस विष्णोई का जेल में जाकर के इंटर्व्यू जो हमने किया, उसकी वज़ा से भी लॉरेंस विष्णोई के सेक्योटी बढ़ा दी गई है, अभी चुकि रात का वक्त है, हम जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा है तो रात के एक वजने वाले हैं, तो अभी की हकीकत यह है कि लॉरेंस विष्णोई से किसी का कोई डिरेक्ट कनेक्शन नहीं है, सुबह की मुलाकात, जब जेल में एक मुलाकात का समय होता है, कि तब हमारे पास ये सामने चीजे खुल करके आएंगी, कि अगर इस हत्या में लॉरेंस विष्णोई के हाथ है, तब तो वो तुरंत एकसेप्ट करेगा, मानेगा नहीं इस बात से, वो इंकार नहीं करेगा, जेल में है, उसको जेल में ही रहना है, वो कितना हुँखतिया करा है, जेल में ही रहना है, उसके सजाई इससा ज्यादा हो नहीं सकती है, तो चाहे वो रायस्थान की बात हो, चाहे वो हर्याना की बात हो, चाहे वो पंजाब की बात हो, चाहे वो दिल्ली की बात हो, चाहे पुल्य पशीमी उत्तर प्रदेश की बात हो, इस पूरे इलाके में अगर कोई एक माफिया सबसे बड़ा उभर करके सामने आया है, तो वो लॉ आखरी सवाल में आपसे जाना चाहूंगी कि कोई connection या कोई pattern आप देख रहे हैं जिस तरह से सल्मान खान के घर के बाहर firing की गई motorcycle में बैट कर तीन लोग आये और back to back firing की लेकिन फिलाल जिस वक के हुआ कोई मौजूद नहीं था घर के बाहर तो किसी को गोली नहीं लगी कोई भी इसका target नहीं बना इस gang का फिर वही सिद्धिकी के साथ जो हुआ कि जिस तरह से उनकी y plus security को भेद दिया गया ऐसा लग रहा है देखर कि काफी समय से planning की गई है और ये भी जा रहा है कि शायद किसी ने internal सूचना भी दी हो कि इस वक्त सिद्धिकी यहां मौजूत होगे कोई भी pattern कोई भी link इन दोनों केस में आप देख रहे हैं क्योंकि बहुत ही आसपास ही घटना है एक यह common है कोई pattern लगाने की इसमें बहुत जादा ज़ूरत नहीं है यह सब जानते हैं कि Lawrence Wisnoy एक कोख्याद gangster है उसके पास एक अपनी फौज है जो इस तरीके काम करवाती है उसे पता था कि सल्मान खान के बाहर उसने हमला करवाया सल्मान खान के पिता के पास उसने बाकाइदा चिट्थी पहुँचाई जब वो आदमी इतना कर सकता है तो बाबा सिद्धी के अंदर की खवर निकालने में उसको दिक्कत नहीं होनी चाहिए मुझे लगता है कि यह काम हो सकता है को उसने किया हो हो सकता है कि कोई व्यक्तिगत दुश्मन ही हो हो सकता है कि कारोबारी रिष्टे भी उनके बहुत अच्छे रहे हैं बॉलिवुड के राजनितिक दुश्मन हो सकते हैं हमें नाम ना पता हो उनके कारोबारी दुश्मन हो सकते हैं हमें नाम ना पता हो हो सकता है कि उनकी बॉलिवुड की पार्टियों में जो लोग जाते हैं उनसे एक उनके लेजिटी में से मिलती है कि हां बॉलिवुड का मतलब यह है जो ब कि जिसमें कुछ भी कहना अभी बहुत जल्दबाजी होगी मेरे साथ बारशीत करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारिया आपके द्वारा दर्शे को को दी गई जिसका सभी इंतजार कर रहे थे और इसी से जुड़ी हुई तमाम खबरों के लिए दे